एक ऐसा अदारा जो कम वक्त में काफ़ी चर्चे का विषय बना हुआ है। एक ऐसा अदारा जो ड्राइवर के हक के लिए बात करता है। अक्सर देखा है कि हाईवे में सड़कों पे अगर ड्राइवर की एक्सीडेंट हो जाए तो लोग उन्हें हॉस्पिटल पहुंचा देते हैं, उसके बाद उनके घर वालों का क्या होता है कोई नहीं जानता। मगर ये एक ऐसा अदारा है all right driver Mazdoor Mahasangh association, जो इस अदारे से ड्राइवर के हुकूक के लिए बातें करता है, ड्राइवर के हुकूक के लिए लड़ता भी है और ड्राइवर के हुकूक में बढ़ चढ़ कर काम भी करता है। जैसे अगर ड्राइवर को कुछ हो जाता हो तो इस अदारे से फौरी तौर पे उनको मदद पहुंचाई जाती है। अगर ड्राइवर पर गलत इल्ज़ाम लगे या ड्राइवर को कोई परेशान करे तो उसके लिए लीगल सेल भी इनके साथ है जो मिलकर काम करती है। अगर ड्राइवर का अगर सड़क दुर्घटना में अगर कुछ हो जाता है तो इस अदारे से फौरी तौर पर वहाँ पे एम्बुलेंस फ्री सर्विस भी दी जाती है। प्लस ड्राइवर को यहाँ पे फ्री इंश्योरेंस सेवाएं भी दी जाती है और ड्राइवर की सड़क दुर्घटना में अगर मौत हो जाए तो उनके घर वालों को पैसे से मदद भी किया जाता है। इस अदारे को बनाने में और इस अदारे को फैलाने में Faisal Khan, जी हाँ दोस्तों, Faisal Khan जो जाना माना नाम शहर कोलकाता के सोशल एक्टिविस्ट, जो अक्सर हर गलत चीज़ों पे और हर हर चीज़ के लिए हक के लिए आवाज़ उठाने वाले Faisal Khan इस all right driver Mazdoor Mahasangh association के वो डायरेक्टर हैं। उनका ये मानना है कि पूरे हिंदुस्तान में लाखों लाख ड्राइवर हैं, मगर उन्हें कोई नहीं जानता, ना ही उनके कोई हकूक़ के लिए बात करता है। इसीलिए all right driver Mazdoor Mahasangh association उनके हुकूक के लिए बातें करेगा, उनके हुकूक के लिए आगे, उनके हक के लिए आगे भी काम करता रहेगा। इस एसोसिएशन का एक स्लोगन है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब हैं भाई भाई। बता दें इस अदारे के तरफ से शहर कोलकाता में एक प्रोग्राम रखा गया जहां पे छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल और शहर कोलकाता से कई सारे ड्राइवर जुड़े और इस प्रोग्राम में काफ़ी चर्चा भी किया गया। ड्राइवर के हक के लिए उनके और भी कई सारे राइट्स के लिए भी बातें की गई। ऐसे में क्या कहना है इस पूरे प्रोग्राम के बारे में, क्या कहते हैं Faisal Khan और आए हुए तमाम एसोसिएशन के मेंबर जो काफ़ी दूर दराज से आए थे, उनका क्या कहना है इस प्रोग्राम के बारे में, तो बने रहे वीडियो के आखिर तक। तो आइए देखते हैं पूरी खबर।
देखिए, जैसे कि आप जानते हैं कि कोई नए सामाजिक हम नहीं हैं, सामाजिक बहुत पुराने आप लोग जानते हैं, मीडिया कर्मी से लेके प्रशासन से लेके पब्लिक से लेके जितने नेतागण हैं सभी जानते हैं कि हम लड़ाई मैदान पे नज़र आते हैं। तो जब मैदान में हमारे ड्राइवर भाई हिंदुस्तान के कोने कोने हिंदुस्तान में गाड़ी गाड़ी लेके जब चलते हैं तो उनका रक्षा करने के लिए, उनका अधिकार के लिए, उनका हक के लिए कोई प्रशासन या सरकार उस तरह के तत्पर नहीं दिखाई दे रहा है। बहुत सारा केस आ रहा है। हम लोग जब से ऑल राइट ड्राइवर मजदूर महासंघ बनाया है, आप जान रहे हैं कि पूरे 24 राज्य में, झारखंड में दौरा करके आए, बिहार का दौरा करके आए, दिल्ली भी हम लोग दौरा करके आए, अब बंगाल भी दौरा कर रहे हैं। तो हिंदुस्तान के कोने कोने में ये आवाज़ आ रही है, ऑल राइट ड्राइवर मजदूर महासंघ, ARDM शॉर्टकट नाम है। तो पूरे हिंदुस्तान में जितने हमारे ड्राइवर भाई हैं हिंदुस्तान के कोने कोने से जुड़ रहे हैं। क्यों?
क्योंकि इसलिए कि यहाँ अधिकार की बात हो रही है, यहाँ न्याय की बात हो रही है, यहाँ मेडिकल सुविधा की बात हो रही है, यहाँ कानून व्यवस्था की बात हो रही है। क्योंकि जिस तरह से हमारे ड्राइवर भाई जब एक्सीडेंट हो जाते हैं तो उनको फ़ौरन इलाज नहीं मिल पाता है और ARDM फ़ौरन वहाँ पे उनको इलाज दे रहा है, एंबुलेंस फ्री दे रहा है, एडवोकेट फ्री दे रहा है। इसीलिए कहीं ना कहीं ड्राइवर समाज को लग रहा है कि ARDM पर भरोसा करना चाहिए। और इसी तरह से ड्राइवर भाई आप देख रहे हैं कि कम से कम लाखों ड्राइवर जुड़ चुके हैं ARDM में, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं उनको सुविधा और फैसिलिटी मिल रहा है तभी तो जुड़ रहे हैं। तो आज कोने कोने बंगाल में भी आज हम लोग पूरे बंगाल के चौ तेईस जिला में भी हम लोग पूरा मीटिंग तैयार कर रहे हैं और बंगाल के पूरा लीडर यहाँ पे मौजूद है, हर जिला से आए हैं और झारखंड के भी पूरा यहाँ लीडर आए हैं।
कौन कौन जिला से?
देखिए यहाँ नदिया से आए हैं, मुर्शिदाबाद से आए हैं, मालदा से आए हैं, तुरंत तेईस जिला से यहाँ पे ऑलरेडी मौजूद है आपके। हमारे कलकत्ता के सरजमी पे आज मीटिंग हम लोग का है। अब लोग हम लोग एडमिन तैयार कर रहे हैं, कोऑर्डिनेशन कमेटी तैयार कर रहे हैं, फिर राज्य कमेटी करेंगे, जिला कमेटी करेंगे, इसी तरह से धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। तो आज जो लाखों ड्राइवर जो ये लीडर है, लाखों ड्राइवर के ये लीडर हैं और उसका नेतृत्व हम लोग कर रहे हैं। Irrfan Khan जो हमारे पूरा नेतृत्व कर रहे हैं, झारखंड के सभापति हैं, और हम लोग पूरे हिंदुस्तान का कोऑर्डिनेशन करके एक कोर्ट टीम तैयार कर रहे हैं कि सरकार से किस तरह से अपनी बात रखा जाए। जिस तरह से किसान लड़ रहा था, अपना किसान का लिए लड़ रहा था, उस तरह से हम लोग ड्राइवर के लिए लड़ रहे हैं और ड्राइवर आयोग लाने के लिए लड़ रहे हैं कि हमें इनको इंसाफ और न्याय कब मिलेगा और इनका वो अधिकार जो ड्राइवर की जो बात होती है वो अधिकार कब तक प्रशासन से गाली खाता रहेगा, कब तक प्रशासन को पैसा देता रहेगा, कब तक ड्राइवर को ड्राइवर साहब पहले बोला जाता था, अब ड्राइवर गाली देकर के बात किया जा रहा है। ये हम जानना चाहते हैं सरकार और प्रशासन से। आज दो दिन से मैं कंटिन्यू, आप अभी पंडुआ में केस हुआ, वो ड्राइवर को बोला गया दो हज़ार अगर दोगे तो तुमको केस नहीं देंगे, उनको दो हज़ार नहीं दिया तो उनको केस दे दिया गया, बॉन्ड कर दिया गया। दूसरा दिन वो एडवोकेट को भेज करके ARDM all red driver Mazdoor Mahasangh bail करवाती है और गाड़ी को सीज कर दिया, गाड़ी का भी प्रोसेस में है। अभी रिसेंटली का बात है कि छः दिन से ड्राइवर को पश्चिम मेदिनीपुर सराय थाना में आंध्र प्रदेश का ड्राइवर को छः दिन से फंसा हुआ था, उसको देखिए मैं पश्चिम बंगाल के ट्रैफिक जो रूल है पूरा सिस्टम चरमरा गया है।
खासकर खासकर देखा गया।
आप जान रहे हैं कि पश्चिम बंगाल में सिर्फ पैसा का बात होता है, रास्ते पे से पैसा वसूली होता है, इसके खिलाफ ड्राइवर पूरा आक्रोश और गुस्से में है। तो हम वही जानना चाहते हैं सरकार से, और ट्रैफिक जो नियम जो पालन जो कानून है उसको कानून को ताक पर रख करके जिस तरह धज्जियां उड़ाया जा रहा है, तो ऐसे ड्राइवर समाज नहीं चलेगा। ड्राइवर समाज को इंसाफ के लिए यह लड़ाई जारी हम लोग। देखिए ये हमारा ड्राइवर समाज जो है, आपको मालूम होगा कि कानून और सरकार जो होता है एक गाइडलाइन है, उस गाइडलाइन से हमें आप लोग बता दें कि बहुत सारा अभी क्लेम पास किया, पंद्रह लाख भी अभी ड्राइवर समाज को मिला है, जो एक्सीडेंट हो जाता है उसका प्रोसेस है। जब आप प्रोसेस जानेंगे एसोसिएशन से, प्रोसेस के माध्यम से हम लोग पैसा दिलाते हैं सरकार से, नहीं सरकार दे पाती है तो हम लोग कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट में फाइट करते हैं, तो उसका रूल रेगुलेशन के हिसाब से हम लोग फंड ला करके, और ड्राइवर समाज भी पैसा देता है हम लोगों को काम करने के लिए, तो ड्राइवर समाज भी पैसा देता है, वो ड्राइवर समाज में ही काम में लगाया जाता है। यही हमारा मूल मंत्र है कि ड्राइवर को सेवा किस तरह से पहुंचे, ड्राइवर का हक अधिकार कैसे मिले, ये पहला मंत्र है। देखिए, आप जैसे बता दें कि मेडिकल फ्री मैंने कहा आपको, फ्री मैंने बहुत बड़ी बात, हिंदुस्तान के कोई भी कोना में अगर एक्सीडेंट होता है उसको फ्री की बात हो रही है और फ्री दे रहा है। आप देख लीजिए पूरे हिंदुस्तान के कोना में जाइएगा, जब ARDM में जो जुड़ा रहेगा उसको फ्री मिलेगा। आप जब हमारे संगठन में नहीं रहेंगे तो ये सरकार का काम है, ये हमारा काम है। मेरे अंडर में अगर आएंगे तो ये ARDM का काम, संगठन का काम है। तो आज बहुत सारे निर्दोष लोगों को जो, जो उनको दोषी नहीं है, जो उनको मेडिकल नहीं मिला, उसको भी हम लोग दे रहे, कोशिश कर रहे हैं।
आप जिस तरह से संगठन बनाए हैं
के हक अवेयरनेस भी करेंगे हम लोग, हक का प्रोग्राम भी कर रहे हैं हम लोग, किस तरह से जानकारी लोगों को नहीं मिल रहा है इसके लिए कैंपेनिंग भी कर रहे हैं हम लोग, जिला जिला जा रहे हैं हम लोग, प्रखंड पंचायत जा रहे हैं हम लोग, हर संगठन हर जगह जिला में राज्य लेवल जो कमेटी है वो काम कर रहा है जिला से, और जिला कनेक्टेड है पंचायत से, वो सारा कनेक्टिविटी हो रहा है। और बॉर्डर में जिस तरह से हमारे आसाम बॉर्डर हो गया या झारखंड बॉर्डर हो गया या उड़ीसा में जिस तरह से वसूली हो रही है, उसके खिलाफ भी बहुत सारा मामला है कि ट्रक को पैसा पैसा लिए बिना छोड़ा नहीं जा रहा है, वो भी हमारे पास वीडियो फुटेज वगैरह आ रही है। तो कहीं ना कहीं सरकार को चिंता का विषय है और ड्राइवर आयोग लाने का मेन लड़ाई हम लोग का सेंट्रल से है। तो सेंट्रल का आह्वान करते हैं कि ड्राइवर, देखिए सबसे पहला देखिए अभी आज के डेट में ही आपको बता दूं, धूलागढ़ टूल टैक्स में ड्राइवर को मारा जा रहा था क्योंकि 1500 का चालान काट दिया गया था। तो गरीब ड्राइवर जो है 1500 2000 कहाँ से लाएगा? आप देखिए 7000 का आप केस दे देते हो, 7000 ड्राइवर गरीब कहाँ समाज कहाँ से लाएगा? हम वो जानना चाहते हैं आपके मीडिया के माध्यम से, हम पूछना चाहते हैं सरकार से आंख में आंख डाल के ये संगठन बात कर रहा है, हम सवाल मेरा मूल अधिकार हमारा जो ड्राइवर का वो बात कर रहे हैं। तो हम जानना चाहते हैं कि आज ड्राइवर समाज जो, जो जिस तरह से वंचित है, पिछड़ा जो ड्राइवर जो होता है, लेबर जो ग्रेड का होता है, वो डेली खटता कमाता है, वो मजबूर होता है, वो फैमिली पालता है और जब तक गाड़ी नहीं चलाता वो फैमिली का पेट नहीं भर पाता है। तो उसके लिए खासकर हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं कि वो गरीब जाए तो जाए कहाँ, सवाल पूछे तो पूछे, सवाल प्रशासन से पूछता तो लाठी का डंडा मिलता है और गाली मिलता है और उसको कहा जाता है कि पैसा तो तब छोड़ूंगा। तो ड्राइवर साहब लोग बहुत परेशान है देश में और देश की आवाज़ ARDM तैयार कर रही है, Irrfan Khan जैसे लीडर तैयार हैं लड़ने के लिए और देश की ड्राइवर की आवाज़ बन रहे हैं देश में।
इसका जो अ, मतलब है कि तमाम जितने भी ड्राइवर एसोसिएशन के लोग हैं, आप लोग जो मेहनत करते हैं, इस एसोसिएशन का मकसद चाहते हैं।
सबसे पहले मैं सभी भाइयों को अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार। मैं झारखंड से बिलोंग करता हूँ, चतरा ज़िला से। और सबसे पहला उद्देश्य हमारा यही है कि हम अपने ड्राइवर समाज का न्याय और अधिकार का लड़ाई लड़ने के लिए all right driver Mazdoor Mahasangh association के तरफ से आए हैं। और संगठन को बनाने का मेन लक्ष्य ये है कि हमारे ड्राइवर समाज को जो है न्याय मिलना चाहिए, उनका हक और अधिकार मिलना चाहिए। सभी भारतवर्ष में जितने भी हमारे ड्राइवर भाई आज जो प्रताड़ित हो रहे हैं आरटीओ के द्वारा या प्रशासन के द्वारा, या उनका जो मान सम्मान में जो कमी आ रही है, उसको पूरा करने के लिए ये संगठन को बनाया गया है। हमारे ड्राइवर समाज को जो आज बंगाल के सरजमी पे जितने भी भाई हमारे अदर राज्य से भी चलकर जो आते हैं, उन सभी को जो पैसा लिया जाता है प्रशासन के द्वारा, जो कि कितना वीडियो वायरल हुआ और कितना हमारे भाइयों को जो प्रताड़ित किया गया, जो वीडियो के माध्यम से डेली हम लोगों के पास में न्यूज़ आता है, वीडियो वायरल होता है, हम लोग देखते हैं वीडियो के माध्यम से भी कि हमारे भाइयों को जो है दिक्कत परेशानी आ रही है। बंगाल के में ज़्यादातर जो है प्रशासन के द्वारा जो है हमारे ड्राइवर समाज को प्रताड़ित किया जाता है। तो हम लोग चाहते हैं कि अपने ड्राइवर समाज को किस तरह न्याय मिले, किस तरह उनका अधिकार मिले, हक की आवाज़ बनने के लिए ARDM जो आया है, तो हमारे सभी कार्यकर्ता उपस्थित हैं यहाँ पे और हमारे सभी लीडर्सगण हैं जो हमारे झारखंड से बिलोंग करते हैं। जैसे कि हमारे शंकर यादव साहब हैं, हमारे सभापति महोदय कंचन मंडल साहब हैं, हमारे राज्य कमेटी के समर सिंह साहब हैं, हमारे सजाद भाई हैं, हमारे अब्दुल वाहिद भाई हैं। तो हम लोग जो आज जो यहाँ पे आए हैं, तो हम लोगों को बंग, बंगाल का जो राज कमेटी भी हमारे साथ में आए हैं, हम लोग एक मिलन करने आए थे और बहुत ही खुशी महसूस हुई कि दूर से चल करके हमारे साथ में आज यहाँ पे उपस्थित हैं सभी भाई। तो सभी भाइयों को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा ऑल राइट ड्राइवर Mazdoor Mahasangh एसोसिएशन के तरफ से। मेरा नाम Irrfan Khan, मैं ऑल राइट हेल्पलाइन नंबर भी स्टार्ट किया गया है, जिससे सभी भाइयों को जो है सहायता प्रदान भी किया जाता है हेल्पलाइन नंबर से। और 24 फोर आवर सेवा में है वो हेल्पलाइन नंबर। कभी भी किसी भाई को अगर दिक्कत परेशानी आती है, 28 राज्य के कोने कोने तक जो है हम लोग प्रयास करते हैं कि अपने भाइयों को जो है समाधान। सबसे पहला फैसिलिटी है कि मेडिकल जो है हम लोगों के तरफ से फ्री है। जो अपने ड्राइवर समाज को अगर कोई दिक्कत परेशानी आती है तो उसके लिए मेडिकल फ्री किया गया है। दूसरा जो है पुलिस प्रशासन से अगर प्रताड़ित किया जाता है उसके लिए ARDM खड़ा है। तीसरा जो है कोर्ट का मामला है तो हम लोग एडवोकेट फ्री किए हैं। तीन सुविधाएं सबसे पहला उपलब्ध कराए हैं हम लोग अपने ड्राइवर समाज के लिए। और अभी फर्स्ट है, अभी ज़्यादा दिन हुआ नहीं है एसोसिएशन को बनाए हुए हम लोगों को दो तीन महीना हो रहा है। तो धीरे धीरे जो है हम लोग कार्य प्रगति पर लेकर के जा रहे हैं, संगठन को बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। हम लोग प्रयास कर रहे हैं ये कि हम अपने भाइयों को किस तरह समाधान करेंगे, हम अपने भाइयों को जोड़ने का ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं। तो ऑल राइट ड्राइवर Mazdoor Mahasangh एसोसिएशन का मैं प्रेसिडेंट के पद पर उपस्थित हूँ। मैं झारखंड राज्य से बिलोंग करता हूँ और झारखंड राज्य का सभापति हूँ।